और देख सकते हैं कि एक एक Short video पे यहाँ पे 10 मिलियन, 7 मिलियन, 1.6 मिलियन, 1.5 मिलियन, 1.3 मिलियन, मतलब कि काफ़ी वीडियो यहाँ पे मिलियन में गई हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा जो काफ़ी कॉमन है और इन वीडियोस में एक ट्रिक का इस्तेमाल किया गया है जिसके कारण इनकी वीडियो मिलियन में गई है। और दोस्तों इस ट्रिक को कैसे आपको इस्तेमाल करना है और आपकी वीडियो भी कैसे मिलियन में जा सकती है, Short video को आप भी कैसे वायरल कर सकते हैं, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे मैं इनके इस 10 मिलियन वाले वीडियो को ओपन करता हूँ। अब जैसे ही यहाँ पे 10 मिलियन वाले इस वीडियो को मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 10 मिलियन व्यूज हैं इस वीडियो पे, लेकिन ना ही इस वीडियो पे आपको लाइक शो हो रहा है और ना ही डिसलाइक शो हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको कर देता हूँ 7 मिलियन वाला वीडियो, यहाँ पे देख सकते हैं जिस पे 7.8 मिलियन व्यूज हैं। इसको भी ओपन करता हूँ तो सेम यहाँ पे देख सकते हैं कि ना ही लाइक दिख रहा है ना ही डिसलाइक दिख रहा है और इस वीडियो पे 7.8 मिलियन व्यूज गए हैं। मतलब कि आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा व्यूज गया है। उसके बाद 1.6 मिलियन, मतलब इनकी जितनी भी वीडियो को मैं ओपन करूंगा किसी वीडियो पे आपको लाइक और डिसलाइक नहीं दिखाया जाएगा। और यही रीजन है कि इनकी वीडियो जो है मिलियन में गई है। दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको ये बात तो पता चल गई होगी कि 2023 में आप Short video को भी मोनेटाइज करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों फरवरी से ये अपडेट जो है स्टार्ट हो जाएगा और जितने भी लोग Short video बनाते हैं उससे आप Short video से भी अर्निंग कर पाएंगे। दोस्तों पहले क्या था कि जो लोग Short video बनाते थे और जिस पे मिलियन में व्यूज जाते थे उन्हें सिर्फ शॉर्ट फंड दिया जाता था, लेकिन दोस्तों 2023 फरवरी से YouTube ने ये डिसाइड किया है कि जो लोग Short video बनाते हैं उनके Short video पे भी ऐड दिया जाएगा और उससे जो है उस ऐड से आप YouTube से अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। अब दोस्तों ऐसे में काफ़ी लोग Short video बना रहे हैं, लेकिन दोस्तों दिक्कत यह है कि काफ़ी लोगों को यही नहीं पता कि Short video को वायरल कैसे किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे tricks बताने वाला हूं जिससे कि अगर आप इस ट्रिक से अपने Short video को अपलोड करेंगे तो यकीन मानिए मैं प्रूफ के साथ यहां पे बताऊंगा आपको कि किस तरीके से आपकी Short video रातों रात वायरल हो सकती है और 2023 में आपकी भी किस्मत YouTube बदल सकता है। दोस्तों इस वीडियो को बिना स्किप किए ध्यान से देखिएगा, क्योंकि एक एक यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको प्रोसेस बताने वाला हूं कि Short video को आपको वायरल करने के लिए किस तरीके से अपलोड करना है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे मैं अपना मोबाइल फ़ोन ले लेता हूँ और आपको वो बेहतरीन ट्रिक बता देता हूँ। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और साथ ही साथ आप कमेंट में Short video 2023।
तेईस लिख दीजिए। अगर आप ये कमेंट कर देते हैं और लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो नेक्स्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऊपर में आपके चैनल का लिंक जो है मेंशन कर दिया जाएगा अगर आप लकी विनर बन जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से देखिए जो प्रोसेस मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। लेकिन दोस्तों प्रोसेस बताने से पहले मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों मैं कोई भी वीडियो बनाता हूँ तो हंड्रेड परसेंट प्रूफ के साथ आपको दिखाता हूँ और उसके बाद ही उस वीडियो को बनाता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों ध्यान से देखिए, मैंने आपके सामने एक चैनल यहाँ पे ओपन करके रखा है। इस चैनल पे तैंतीस हजार सब्सक्राइबर है, मतलब कि तैंतीस पॉइंट टू के यहाँ पे सब्सक्राइबर हैं और इस चैनल पे काफ़ी वीडियोस अपलोड की गई हैं। और देख सकते हैं कि एक एक Short video पे यहाँ पे 10 मिलियन, 7 मिलियन, 1.6 मिलियन, 1.5 मिलियन, 1.3 मिलियन, मतलब कि काफ़ी वीडियो यहाँ पे मिलियन में गई हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा जो काफ़ी कॉमन है और इन वीडियोस में एक ट्रिक का इस्तेमाल किया गया है जिसके कारण इनकी वीडियो मिलियन में गई है। और दोस्तों इस ट्रिक को कैसे आपको इस्तेमाल करना है और आपकी वीडियो भी कैसे मिलियन में जा सकती है, Short video को आप भी कैसे वायरल कर सकते हैं, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे मैं इनके इस 10 मिलियन वाले वीडियो को ओपन करता हूँ। अब जैसे ही यहाँ पे 10 मिलियन वाले इस वीडियो को मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 10 मिलियन व्यूज हैं इस वीडियो पे, लेकिन ना ही इस वीडियो पे आपको लाइक शो हो रहा है और ना ही डिसलाइक शो हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको कर देता हूँ 7 मिलियन वाला वीडियो, यहाँ पे देख सकते हैं जिसपे 7.8 मिलियन व्यूज हैं। इसको भी ओपन करता हूँ तो सेम यहाँ पे देख सकते हैं कि ना ही लाइक दिख रहा है ना ही डिसलाइक दिख रहा है और इस वीडियो पे 7.8 मिलियन व्यूज गए हैं, मतलब कि आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा व्यूज गया है। उसके बाद 1.6 मिलियन, मतलब इनकी जितनी भी वीडियो को मैं ओपन करूंगा किसी वीडियो पे आपको लाइक और डिसलाइक नहीं दिखाया जाएगा। और यही रीजन है कि इनकी वीडियो जो है मिलियन में गई है। दोस्तों आपने एक कॉमन चीज youtube पे देखी होगी कि अगर किसी वीडियो पे व्यूज कम होते हैं या किसी वीडियो पे लाइक कम होते हैं तो उस वीडियो को कोई भी नहीं देखता, उसको स्किप कर देते हैं, उसको हटा देते हैं। लेकिन जिन वीडियो पे ज़्यादा लाइक होते हैं या फिर नहीं दिखता है लाइक, उस वीडियो को हर कोई लाइक करता है और हर कोई वहाँ पे उस वीडियो को पसंद करता है। दोस्तों मैं आपको अब एक बात पहले एक सीक्रेट बता देता हूँ कि youtube पे Short video viral होने का मेन रीज़न क्या है। youtube पे Short video viral होने का मेन रीज़न ये है कि जितना ज़्यादा लाइक आपके वीडियो पे आएगा उतना ज़्यादा youtube उस वीडियो को शॉर्ट फीड में भेजता है। जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे कोई Short video देख रहा हूँ तो जितना ज़्यादा लाइक उस Short video पे किया गया होगा उस वीडियो को उतना ही youtube यहाँ पे वायरल करता है। अब यहाँ पे मान लीजिए कि हम स्टार्टिंग में वीडियो अपलोड कर रहे हैं और हमारे वीडियो पे कोई भी लाइक नहीं है, या फिर मान लीजिए कि या तो कोई भी लाइक नहीं होनी चाहिए या तो बहुत ज़्यादा लाइक होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपके वीडियो पे 10, 20, 50 लाइक हो तो उसको कोई भी लाइक नहीं करेगा, लेकिन अगर आपके वीडियो पे बिल्कुल भी लाइक नहीं दिखेगा तो लोग कंफ्यूज रहे हैं कि इस वीडियो पे लाइक डिसलाइक कुछ नहीं है, चलो मुझे पसंद आया मैं लाइक कर देता हूँ। दोस्तों ये जो ट्रिक है, इस ट्रिक को आपको कैसे इस्तेमाल करना है और कैसे इस ट्रिक को इस्तेमाल करके आप अपनी वीडियो वायरल कर सकते हैं, यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूँ, वीडियो अपलोड करके ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले आपको इसके लिए क्या करना है, आप प्लस के आइकन पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे आपको क्रिएट अ शॉर्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रिएट अ शॉर्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको आ जाना है अपने वीडियोस में, जो आपने वीडियो बनाए हैं Short video जो आप अपलोड करना चाहते हैं उसमें आ जाना है और यहाँ से अपने वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए ये वीडियो मेरी Short video है और मैं इसे अपलोड करना चाहता हूँ और सही तरीका क्या होता है वीडियो अपलोड करने का शॉर्ट में, ये यहाँ पे ध्यान से देखिए। आपको यहाँ पे डन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी वीडियो प्रोसेसिंग होने लगेगी। जैसे ही ये वीडियो प्रोसेसिंग हो जाती है तो आपको जो है यहाँ पे ये वीडियो दिखने लगेगी। यहाँ पे आपको ओके साइन पे क्लिक करना है और ये वीडियो देखिए यहाँ पे आपकी दिखने लगी। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको नीचे में चार ऑप्शन मिलते हैं। अगर अब अगर आप अपने वीडियो को बेहतर दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप फिल्टर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर चाहे तो नहीं भी कर सकते। उसके बाद आपको क्या करना है कि नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करना है, अब आपको यहाँ पे टाइटल कैसे डालना है, डिस्क्रिप्शन कैसे डालना है, वो चीज़ें आप ध्यान से देखिएगा, ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है शॉर्ट का थंबनेल, क्योंकि दोस्तों शॉर्ट का थंबनेल बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आप थंबनेल अच्छी तरीके से नहीं सेलेक्ट करेंगे तब तक जो है आपकी वीडियो पे कोई भी क्लिक नहीं करेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे काफी सारे यहाँ पे थंबनेल आपके सामने आ गए। अब जो भी थंबनेल आप Short video के लिए सिलेक्ट करना चाहते हो वो यहाँ पे आपको Short video के लिए थंबनेल सेलेक्ट कर लेना है। तो मान लीजिए कि मैं ये थंबनेल सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो इस तरीके से मैंने ये थंबनेल सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप डन पे क्लिक कर देते हैं, अब आपको यहाँ पे डालना है वीडियो का टाइटल। अब दोस्तों Short video का टाइटल कुछ इस तरीके से होना चाहिए जिससे कि आपकी वीडियो शॉर्ट फीड में जाए। हालांकि Short video सर्चेज में भी आते हैं, अगर आप कोई चीज़ सर्च करोगे तो दो तीन वीडियो के बाद नीचे में Short video आता है, लेकिन यहाँ पे हमें क्या करना है कि Short video को फीड में भेजना है। जैसे लोग स्क्रॉल करते हैं तो उसमें हमारी वीडियो ज़्यादा जा, जाना जरूरी है। तो सबसे पहले आपको कैटेगरी समझनी है कि आपका वीडियो किस कैटेगरी का। मान लीजिए मेरा टेक कैटेगरी का वीडियो है तो यहाँ पे मैं कुछ ऐसा लिखूंगा जिससे कि ज़्यादातर मेरी वीडियो वायरल हो। तो यहाँ पे मैं जो है एक वायरल गर्ल सलोनी के घर गया हूँ, जो कि जिसने बिहार में गाना गाया था, वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई, काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई। तो उस पर मैंने मान लीजिए Short video बनाया। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे गूगल क्रोम में जाना है। गूगल क्रोम में जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है टाइटल के लिए कि आप किस तरीके का टाइटल डालेंगे जिससे कि आपकी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा वायरल होगी। तो मैं यहाँ पे सर्च करूँगा वायरल गर्ल सलोनी। यहाँ पे आप देख सकते हैं वायरल गर्ल सलोनी जैसे ही यहाँ पे मैं लिखूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वीडियो यहाँ पे जो है सो टाइटल आ गया वायरल गर्ल सलोनी बिहार। तो जिस भी टॉपिक पे आप वीडियो बना रहे हैं उस यहाँ पे उस टॉपिक को यहाँ पे आपको जो है टाइटल डालने से पहले गूगल में ज़रूर से ज़रूर सर्च करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी कितनी सारी वीडियोस वायरल हुई हैं और कितनी सारी इस पे जो है सो वीडियोस बनी हुई हैं। तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपको देखना है कि सबसे ज़्यादा सर्च क्या हो रहा है, मतलब कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में जा रही है, क्या है जो सलोनी के बारे में सबसे ज़्यादा यहाँ पे सर्च किया जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है, रोहतास बिहार वायरल गर्ल सलोनी, ठीक है। यहाँ पे आप भी आप देख सकते हैं वायरल गर्ल सलोनी, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं वायरल गर्ल सलोनी, मतलब जहाँ पे भी आप देख रहे हैं वायरल गर्ल सलोनी जो है बोला जा रहा है, ठीक है। तो आपको इसका टाइटल रख देना है वायरल गर्ल सलोनी, मतलब कि जो ज़्यादा सबसे ज़्यादा जिस टाइटल से चल रहा है, सबसे ज़्यादा जिस टाइटल से वीडियो वायरल हो रहा है वो वही यहाँ पे लिख देना है। वायरल गर्ल सलोनी का घर, सलोनी का घर, हम यहाँ पे इस तरीके से जो है सो लिख देते हैं। आपको भी कुछ ऐसा टाइटल चुनना है जो कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा हो। जैसे कि आपने यहाँ पे देखा कि मैंने जैसे ही यहाँ पे वायरल गर्ल लिखा, वायरल गर्ल सलोनी यहाँ पे बिहार आ गया। तो आपको ये चीज़ यहाँ पे मेंशन कर देना है, वायरल गर्ल सलोनी बिहार, ठीक है, का घर, इस तरीके से आपने कर दिया, या फिर वायरल गर्ल सलोनी बिहार भी सिर्फ रख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि हैशटैग लगाना है। अब हैशटैग आपको क्या लिखना है, सबसे पहले शॉर्ट्स। शॉर्ट्स पे आप देख सकते हैं 460 मिलियन यहाँ पे वीडियोस बने हैं और यहाँ पे 24 मिलियन चैनल पे बनाए गए हैं। तो इस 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 हैशटैग को आपको 100% यहाँ पे ऐड करना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे हैशटैग करना है और यहाँ पे यूट्यूब शॉर्ट्स, यहाँ पे देख सकते हैं 69 मिलियन है, यूट्यूब शॉर्ट्स को आपने कर दिया। उसके बाद यहाँ पे हैशटैग शॉर्ट, यहाँ पे देख सकते हैं शॉर्ट पे भी 99 मिलियन गया है। अब ये चीज़ें आपने कर ली। अब आपको टॉपिक के हिसाब से करना है, जैसे कि हैशटैग सलोनी, ठीक है, यहाँ पे जैसे ही आप सलोनी यहाँ पे सर्च करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छः मतलब कि छः हज़ार चैनल पे अपलोड किया गया है और यहाँ पे सत्रह के वीडियोज़ हैं। तो इस तरीके से आपको हैशटैग और अपने वीडियो शॉर्ट को यहाँ पे ऐड कर देना है। अब आपको सेकंड चीज़ क्या करना है, बहुत लोग क्या करते हैं कि इस तरीके से टाइटल डाल के डायरेक्ट पब्लिश कर देते हैं वीडियो को, शॉर्ट को। ये चीज़ आपको गलती नहीं करनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं विजिबिलिटी पब्लिक है, इसको सबसे पहले आपको अनलिस्टेड कर देना है और अनलिस्टेड करने के बाद यहाँ पे आप सेलेक्ट ऑडियंस है तो यहाँ पे no it's not made for kid कर देना है, ये काम कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कमेंट मिलेंगे, तो कमेंट में ही मेन चीज़ यहाँ पे है। कमेंट में आपको क्या करना है कि डिसेबल कमेंट कर देना। अगर आप डिसेबल कमेंट कर देंगे तो जो मैंने आपको ट्रिक बताई, ना ही आपके वीडियो पर लाइक दिखाया जाएगा, ना ही डिसलाइक दिखाया जाएगा, ना ही कोई कमेंट कर सकता है। तो यहाँ पे आपको डिसेबल कमेंट जरूर से जरूर कर देना है। उसके बाद अब आपके ना ही वीडियो पर लाइक दिखेगा, ना ही डिसलाइक दिखेगा, जिस जिससे कि जो भी आपके वीडियो को देखेगा वो देखेगा यहाँ पे कि कुछ लाइक नहीं दिखाया जाए तो वो डायरेक्टली लाइक कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपलोड शॉर्ट्स पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप अपलोड शॉर्ट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी वीडियो जो है सो यहाँ पे अपलोड हो रही है। तो इस तरीके से आपको जो है प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाने देना है, पहले अपने वीडियो को यहाँ पे अपलोड हो जाने देना है। जैसे ही आपकी वीडियो यहाँ पे अपलोड हो गई, ये देख सकते हैं रेडी टू वॉच लिख दिया। अब आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे मैनेज वीडियोज़ में जाना है। यहाँ पे आप जैसे ही वीडियोज़ में जाएंगे तो अब आपको क्या करना है कि अब इस वीडियो को आपको जो है सो एडिट करना है। एडिट करने के लिए आप दो चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं, आपको माई चैनल में जाके आप मैनेज वीडियोज़ में कर सकते हैं, या फिर आप क्रिएटर स्टूडियो में भी कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आप अब आपको योर चैनल में जाना है।
जैसे ही your channel में जाएंगे, मैनेज वीडियो में जाना है। मैनेज वीडियो में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक Short video आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है, 37 सेकंड पहले अपलोड है। अब आपको इसके थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे चले जाना है एडिट में, ठीक है। जैसे ही एडिट में जाएंगे, अब आपको डिस्क्रिप्शन कैसे डालना है, टैग कैसे डालना है, सब कुछ यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको टाइटल को यहाँ पे पूरा कॉपी करना है इस तरीके से। उसके बाद कॉपी करने के बाद यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में इस तरीके से आपको जो है सो पेस्ट कर देना है। मतलब जो आपने टाइटल लिखा है उसके ऊपर में डिस्क्रिप्शन में आपको पेस्ट कर देना है। अब आपको यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है, यहाँ पे आपको लिखना है your queries, ठीक है। यहाँ पे आपको your queries लिखना है इस तरीके से, देख सकते हैं your queries आपने लिख दिया और यहाँ पे आपको इस तरीके से देना है। अब हम यहाँ पे लिखेंगे जो सबसे ज़्यादा जिस टॉपिक पे हमने वीडियो बनाया, जो सबसे ज़्यादा वायरल हो रहा है, उस चीज़ को यहाँ पे लिखना है। कैसे लिखना है, फिर से आपको गूगल क्रोम में जाना है और यहाँ पे आपको लिखना है वायरल गर्ल सलोनी, ठीक है। आपने यहाँ पे लिखा। अब यहाँ पे आपको देखना है कि क्या क्या चीज़ें इस टॉपिक पे यहाँ पे दिखाई जा रही है। जैसे कि हम फिर से लिख देते हैं वायरल गर्ल सलोनी, ठीक है। इस तरीके से देख सकते हैं हमने लिख दिया। तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ें शो हो रही हैं, यहाँ पे देखिए viral girl Saloni Bihar, viral girl Saloni, viral girl Saloni image, viral girl Saloni का फोटो, वायरल गर्ल सलोनी का गाना, viral girl Saloni Rohtas, viral girl viral girl review, viral girl meaning. यहाँ पे जितने भी आ रहे हैं ना सब कीवर्ड ये रिसर्च में है, मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा सर्च हो रहे हैं। तो आपको क्या करना है कि इस तरीके से स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद अब यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है आपको देखना है। वायरल गर्ल सलोनी बिहार, तो यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे आपको लिख देना है viral girl Saloni Bihar, viral girl Saloni Bihar, ठीक है। पहला आपने लिख दिया। अब आपको फिर से यहाँ पे स्क्रीनशॉट में जाना है, देखना है क्या लिखा है, वायरल गर्ल सलोनी इमेज, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए वायरल गर्ल सलोनी इमेज, मतलब कि गूगल में सबसे ज़्यादा जो चीज़ें सर्च होती है वही गूगल यहाँ पे दिखाता है। तो वायरल गर्ल सलोनी इमेज, ठीक है, इस तरीके से आपने लिख दिया। फिर यहाँ पे थर्ड में क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे वायरल गर्ल सलोनी का फोटो, यहाँ पे देख सकते हैं वायरल गर्ल सलोनी का सलोनी का फोटो, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है वायरल गर्ल सलोनी का गाना, वायरल गर्ल सलोनी का गाना। इस तरीके से आपको क्या करना है कि जितने भी यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है सारा आपको लिख देना। Viral girl Saloni Rohtas, girl गाना, viral review, viral girl Saloni Rohtas भी लिख देते हैं, वायरल गर्ल सलोनी रोहतास, ठीक है। इतना मतलब आपको जितना भी वहां पे दिख रहा है उतना आपको इस तरीके से लिख देना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद क्या करना है, आपने टाइटल लिख दिया, आपने डिस्क्रिप्शन लिख दिया। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको हैशटैग लगाना है। हैशटैग आपको कैसे लगाना है ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे हैशटैग लगाना है, उसके बाद यहाँ पे लिखना है, सॉरी यहाँ पे टैग आपको किस तरीके से लिखना है ध्यान से देखिए। टैग में आपको अब क्या करना है कि डिस्क्रिप्शन में जाना है।
और डिस्क्रिप्शन में आपको क्या करना है कि जो ये चीज़ें आपने लिखी हैं योर क्वेरीज करके, इसमें आपको इस तरीके से कॉमा लगाना है, इसमें इस तरीके से कॉमा लगा देना है। हर जो भी आपने यहाँ पे जो भी लिखा है योर क्वेरीज में, उस सब के बाद यहाँ पे इस तरीके से कॉमा लगाना है। जैसे आप देख सकते हैं वायरल गर्ल सलोनी बिहार के बाद हमने कॉमा लगा दिया, वायरल गर्ल सलोनी इमेज के बाद कॉमा लगा दिया, वायरल गर्ल सलोनी का फोटो के बाद कॉमा लगा दिया। सारे में आपको कॉमा लगाना है और उसके बाद क्या करना है कि इस तरीके से इसको इस तरीके से कॉपी कर लेना है। देख सकते हैं योर क्वेरीज को छोड़ के बाकी सबको आपको यहाँ पे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद बैक आना है और यहाँ पे आपको टैग्स में इस तरीके से आपको पेस्ट कर देना है। इस तरीके जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका टैग जो है सो पूरे के पूरी तरीके से पेस्ट हो गया। अब आपको क्या करना है कि इन जो कॉमा है उसको हटा देना है और कॉमा हमने इसलिए लगाया था ताकि इसको जो है सो टैग में पेस्ट कर सके और इस तरीके से आपने जो है सो टैग में भी पेस्ट कर दिया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है सो आपका पूरा का पूरा प्रोसेस लगभग लगभग कंप्लीट हो गया। टाइटल आपने डाल दिया, डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं किस तरीके से आपको डालना है, उसके बाद यहाँ पे टैग किस तरीके से डालना है आपने देख लिया। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस हुआ जिससे कि आप अपने short video को फीड में भी वायरल कर सकते हैं और यहाँ पे सर्च में भी वायरल कर सकते हैं। उसके बाद क्या करना है, फाइनली जब आपका पूरा वीडियो तैयार हो जाए तो अनलिस्टेड से यहाँ पे पब्लिक पे क्लिक कर देना है और उसके बाद सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव पे क्लिक करेंगे ये वीडियो आपकी शॉर्ट में यहाँ पे अपलोड हो गई और ये पब्लिश हो गई। अब दोस्तों इस वीडियो को आपको 12 घंटे बाद वॉच करना है। आप देखेंगे कि शॉर्ट फीड में तो वायरल होगी ही, साथ ही साथ आपके सर्च में भी ये वीडियो वायरल होगी। दोस्तों ये था पूरा प्रॉपर तरीका जिससे आप short video को अपलोड करते हैं तो आपकी वीडियो हंड्रेड परसेंट चांसेज है कि यहाँ पे वायरल हो जाएगी। दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर ये वीडियो पसंद आई हो, अगर ये ट्रिक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कीजिएगा ऐसे ही यूट्यूब पर मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।